अमेजन जंगल जहां जाना मौत के मुह में जाने के समान है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह जंगल सत्तर लाख स्क्वेर किलो मीटर में फैला हुआ है। इसकी विशालता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि यह अकेला जंगल को Heart of the Earth भी कहा जाता है क्योंकि धर्ती के कुल आकसीजन का 20 प्रतिशत हिस्सा इसी जंगल से प्राप्त होता है कि यह जंगल कुल 9 देशों की सीमाओं को छूता है। इस विशाल जंगल में पेड़ पौधों की 16,000 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं जबकि 25 लाख से अधिक कीडों की प्रजातियों का वास हैं और अमेजन के जंगल में एनाकॉंडा जैसे जहरीले सांप, पिराना जैसे खतरनाक मचलियां और जानलेवा बीमारियां पहलानी वाली चमगादर भी इसी जंगल में पाई जाती हैं रहस्यों से भरा अमेजन जंगल एक अबूज पहली की तरह है इस जंगल की गिनती दुनिया के सबसे बड़े जंगलों में होती है क्योंकि यह अर्बों एकड में पहला हुआ है यह जंगल इतना विशाल है कि यह अकेले ही नौ देशों की सीमाओं को छूता है। ऐसा भी कहा जाता है कि इस जंगल में ऐसे जीव जन्तू और अन्य चीजें मौजूद हैं। यही वजह है कि इस जंगल में ज्यादा अंदर तक जाने के बारे में इनसान सोचता तक नहीं है। आपको बता दें कि इसी जंगल में एक ऐसी नदी मौजूद है जिसका पानी हमेशा उबलता रहता है। इसी कालपनिक नदियों की कहानिया सुन रखी थी, जो उन्हें आश्चर्य से भर देती थी। लेकिन तब उन्हें इस बात का बिलकुल भी अहसास नहीं था कि ऐसी नदी सच में होती है। आंद्रे रूसों के मुताबिक जब वो बड़े हुए तो भी उबलती हुई नदी की कहानी हमेशा उनके दिमाग में रही। वो अकसर ऐसा सोचते कि क्या ऐसा संभव है। यहां तक कि उन्होंने विश्व विद्यालय के अपने सहयोगियों, तेल, गैस और खनन कम्पनियों से भी इस बारे में जानना चाहा। लेकिन सबका जवाब ना ही था। इसके अलावा अगर वैज्ञानिक तोर पर भी देखें, तो ऐसा संभव ही नहीं है कि नदी का पानी हमेशा उबलता रहे। जब तक कि आसपास कोई सक्रिय ज्वाला मुखी ना हो। इस असंभव स्थिती में एक दिन वो अमेजन के जंगलों में पहुँच गए। जहां उन्हें अपनी कालपनिक कहानी सच होती हुई दिखी। उन्होंने आखिरकार ऐसी नदी को ढूंड ही निकाला, जिसका पानी रहस्यमय तरीके से उबल रहा था। यह नदी करीब मील लंबी है रूजो के मताबिक। इसका पानी इतना गर्म है कि उससे आप चाय भी बना सकते हैं। आंद्रे रूजो के मताबिक अगर कोई इनसान या जीव जन्तू इस नदी के उबलते हुए पानी में गिर जाए तो उसकी मौत भी हो सकती है। उन्होंने खुद कई छोटे जीवों को पानी में गिरते देखा था जो तुरंथ ही मर जाते थे। बताया जाता है कि नदी के पानी का तापमान करीब 80 डिग्री सेल्सियस रहता है। रूजो ने इस नदी के बारे में एद बॉइलिंग रिवर, Adventure and Discovery in the Amazon नाम की एक किताब भी लिखी है। इस किताब में उन्होंने नदी के रहस्यों के बारे में बताया है, उनके मुताबिक यह नदी प्रकृति का आश्चर्य है, जिसका पानी रहस्यमय तरीके से उबल रहा है। इस बारे में वैज्ञानिक शोध कर रहे हैं, लेकिन अब तक यह पता नहीं चल सका है कि इसका पानी क्यों इतना गर्म है। यह जंगल देखने में जितना खूबसूरत लगता है, उतना ही यह रहस्य मैं भी है। कहते हैं कि इस जंगल में घुसने के बाद अगर कोई रास्ता भटक जाए तो फिर बाहर निकलना नामुम्किन हो जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस विशाल जंगल में पेड़ पौधों की 16,000 से अधिक प्रजातियां हैं, जबकि 25,000,000 से अधिक कीड़ों की भी प्रजातियां यहां पाई जाती हैं। कहा जाता है कि इन में कुछ कीड़े तो ऐसे भी हैं जो अगर काट लें तो पल भर में इनसान को मौध की नींद सुला सकते हैं। यानि कुल मिला कर यह जंगल एक खतरनाक जगह है, जहां जाना मौध के मूह में जाने के समान है। हालां कि ऐसा नहीं है कि इस जंगल में इनसान नहीं रहते, बलकि पांच सो से अधिक आदिवासी प्रजातियां यहां निवास करती हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन में से 50 फीसदी प्रजातियां तो ऐसी हैं, जिनका बाहरी दुनिया से कोई संपर्क ही नहीं है और कुछ ऐसी भी हैं, जो बाहरी दुनिया के लोगों को देखते ही मार देते हैं। अमेजन जंगल में एक से एक खतरनाक मकडियां पाई जाती हैं। इन में से ही एक हैं टारांटुला मकडी। यह मकडी इतनी खतरनाक होती है कि अगर इंसानी आँखों में पढ़ जाए तो उसे पल भर में फोड़ सकती हैं। अब हम अमेजन जंगल में कुछ ऐसे पेड के बारे में जानेंगे जिनहें सुनकर आप दांतों तले उंगली दबाने को मजबूर हो जाएंगे। जी हाँ, अमेजन जंगल में रहने वाले आदिवासियों के मुताबिक, अमेजन जंगल में कुछ ऐसे भी पेड मौजूद हैं, जो इनसानों और जानवरों का मांस भी खाते हैं इन पेडों को आदम खोर पेड कहा जाता है यह बात सुनने में आपको जरूर अजीब लगेगी कि आखिर कोई पेड मांस कैसे खा सकता है लेकिन यह सच है लेकिन अमेजन जंगल में इनकी कुछ ही प्रजातियां पाई जाती है तब सोचने वाली बात यह है कि अमेजन जंगल में आदम खोर जैसे पेड हो सकते है तो फिर और कितनी खतरनाक खतरनाक चीजें इस जंगल में मौजूद हो सकती है खैर यह एक शोध का विशय है साल 1541 में स्पेनिश खोज करता फ्रांसिसको डी ओर एलाना सोने के एक पौरानिक शहर की खोज के लिए निकले थे जैसे ही वह अपनी नाव से रियो नैपो से नीचे की ओर गए तो पाया की वहाँ एक बेहत घना जंगल है जिसमें आदिवासी भी रहते है साल 1542 में अट्लांटिक के सफर से वह स्पेन लोटाए और उन निडर आदिवासियों की कहानियां सुनाने लगे यूनानी पौरानिक कहानियों के आधार पर इस जगह का नाम M. John रखा गया आज की वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं आपको आज की वीडियो में दी गई जानकारियां अच्छी लगी होगी इसलिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें